सफलता पाने के लिए दिल से भी मेहनद करनी पड़ती है और दिमाग से भी मेहनद करनी पड़ती है जिसका दिल और दिमाग एक दिशा में चलें वो आदमी हमीशा सफल होता है अकसर लोग दिल से फैसले लेकर अपनी हानी कर बैठते हैं ऐसा इंसान जिसे मौके पर निर्णे लेने में परिशानी होती है ऐसा इंसान जो वक्त पर अच्छे फैसले नहीं ले पाता दिल और दिमाग की कश्म कश्म फसा रहता है या फसा रहती है वो इंसान तरक्की से बन्चित रह जाता है तो आज मैं आपको बताऊं का कैसे दिल और दिमाग को एक साथ मिलाया जाए और परिशा हो, कम्प्टीशन हो, कोई नौकरी हो, कोई वहबार हो और उसमें कैसे जल्दी तरक्की पाई जाए कैसे शत्रू का विनाश किया जाए कैसे ग्रभू को शांत किया जाए कैसे जल्दी अपनी नौकरी में प्रमोशन पाकर अपनी सेलरी को बढ़ाया जाए और अगर नौकरी नहीं है तो नौकरी को पाया जाए और जो दिमाग में वैपार चल रहा है दिमाग में जो आईडिया चल रहे हैं तो वो कैसे सच किया जाए मैं श्क्रोजर सचिन आपका बहुत-बहुत स्वागत और भी जद्म करता हूँ राशीफल 30 चुलाई 2021 के इस प्रोग्राम में सबसे पहले जानते हैं आज सुबह का संशित पांच चांग सुर्योदे होगा पांच बच के 41 मिनट पर सुर्यास्त होगा साथ बच के 15 मिनट शाम को तिथी है कृष्ण पक्रिस अप्तमी वार शुक्रवार योग गरती चंद्राशी मीन दो बल्य तर उसके बाद मेश अभिजीत महुरद 12 बज़े से लेकर 12 बच के 14 मिनट दोबहर तक राहुकाल 10 बच के 46 मिनट एम से लेकर 12 बच के 27 मिन पी एम तक सरवार्त सिद्धी योग पूरे दिन बना रहेगा और आज आपका जनब दिन है शादी की सालगिरा है तो आपको बहुत-बहुत ठेरोश शुब का मनाए तो चलिए शुभारंब करते हैं इस वीडियो का आपके आज के राशी फलका उससे पहले मैं दो मिनट आपकी जन्ती बदलने का एक उपाय बताना चाहूँगा ये आप एकी स्टोन देख रहे हैं इसको बोलते हैं रोज क्वार्ट फिर आपने एक स्टोन देखा इसको बोलते हैं लाजवर्ट अब इन दोनों को जब आपस में मिला दिया तो एक ब्रेस्लेट बन गिया जो इसको आप अपने हाथ में पहन सकते हैं आधे दाने इसमें रोज क्वार्ट के हैं आधे दाने इसमें लाजवर्ट रतन के हैं औरिजिनल, प्रमारिक और शांदार बीट्स का प्रयोग किया गया है और साइडो में आप देख रहे हैं दो बीट्स अलग बड़े बड़े लगे हुए हैं दो दाने बड़े बड़े हुए हैं ताकि इसकी पावर बढ़ जाए ये कवच या इस ब्रेसलेट को जो भी इसान पहनता है कौन पहने जिसकी बुद्धी कमजोर हो चाहे हो बच्चा हो चाहे हो बड़ा हो जिसको बुरे बुरे सपने आते हो जो डरता हो जिसकी नौकरी में बड़े लंबे समय से तरक्की न हो रही हो जिसको नौकरी मन चाही ना मिल रही हो जिसके वैपार में वैसा आमदनी ना हो जैसी होनी चाहिए जिसके घर में पती-पत्नी की लड़ाई हो जिसके घर में सम लोग लड़ते हो घर में अशांती हो इसको वो पहने जिसको जिन्दगी में प्यार ना मिला हो इसको वो पहने जिसका प्रियतम यानि आपका लव मेट जिससे आप प्यार करते हैं या करती हैं वो हमेशा रूठ जाता है या रूठ जाती है या जखड़े होते हैं इसको वो पहने जिसको शनी का कोई योग सता रहा हो, जिसको साड़े साती सता रही हो, जिसको कुछ और अन्य प्रॉबलम हो, इसको वो पहने जिसको जीवन में प्यार और सफलता दोनों को पाना चाहता हो, इसको वो पहने जो दिमाग और दिल को मजबूरत करके आगे बढ़े हो, इसको वो पहने जिसके ओपर किसी की बुरी नजर का साया हो, इसको वो पहने जो इस जीवन में जल्दी तरकी करना चाहता हो, इसको वो पहने जो छोटा बच्चा है ताकि उसको कोई बच्चों को चोटे बच्चों को नजर लग जाती है बहुत 11 बच्चा है ऐसे आपको घर बहुत अच्छा है तो घर को नजर लग जाती है ऐसे आपको नजर लग जाती है आपकी नौकरी को नजर लग जाती है आपके काम को नजर लग जाती है तो वो लोग तो इसको चरूर पहने इसको पाने के लिए आपको L7 लिखकर वाटसेप करना होगा और 1850 रुपे का ये मिलेगा इसके साथ काले गोड़े की नाल आपको फ्री दी जाएगी और साथ में आपकी राशी के अंसारे की लखी स्टून फ्री दिया जाएगा तो इसको ओरर करने के लिए आप दिये के नुमरों प्राप्त होगा आपकी जमापुझी बढ़ने का संक्यत आपको फुलेगा शेर मार्केट पे धन निवेश करके आप बहतर पढ़ना प्राप्त करेंगे सहत समान रहेगी वैपार के लिए आज का दिन शाददार है जमापुझी बढ़ने वाला दिन है खाने पीने के मामले में विशेश सावधानी आज आपको रखनी होगी रोजाना नियमित वयाम करते हैं तो छोड़ियेगा नहीं दवा आपकी वक्ते लिएगा वहिलाओं का आप पान करने से बच्ता होगा शांत मंद से सभी काम करें और कमर के विचले हिस्से में दर्द हो सकता है साज्य दाल और या अपने प्रित्व को गंबीरता से लें उनकी बातों को इवनोर ना करें गलत विचार धारा आपको आपकी परशानी का कारण बन सकती है कही सुनी बातों बध्यान ना दें आप अपने वैपार को बहुत समझदाजी से चलाएं दिन बहुत बढ़िया है आज आपको समाजी कतिविदियों में आप पीछे नहीं रहेंगे खुश रहकर आप वक्त बिताने के लिए आज तयार रहें अच्छी कोशिश करिए अच्छी सफक्ता मिलेगी लोगों के बीच में बैठ ये उठीए बात करिए एकांग से दूर रहने की कोशिश करने तो बढ़िया हो बड़े बुद्रों के साथ वक्त बिताई है उनका हालचा लिए हो सकता है आज आपके पिता जी आपकी माता जी आपसे कुछ वक्त मांगे तो वक्त दे दीजिएगा आज आज आपको किसकी पुझा करनी है आज आज आपको सूर देव की पुझा करनी है ताकि आपके तो आपके पास ये L7 के रूप में वो चावी है, जिससे जीवन की हर समस्या का अंत हो सकता है, अब आप अंत करना चाहते हैं, तो L7 लिखकर वाटसेफ करें, और ओरर करें, मंगाएं, और जीवन में देखें, कैसे आप सरुषेष्ट बनते हैं, नवाश्कार